करीब 13 साल पहले मैं एक दो राहे पर था जब मेरे पिता जी कमभी रूप से बिमार थे और अपने जीवन के उस मोड पर और उसे पहले भी मेरे जीवन में धर्म का नियम से पालन होता था मुझे इसी तरह से सिखाया गया था मुझे लगता था कि वैसा करना ही सही चीज है जब मेरे पिता अपने आखरी वक्त में थे तो मुझे कई चीजें करनी के सला दी गई थी जो अब मुझे बिल्कुल बेतुकी लगती है जैसे किसी खास मंदिर में जाना, किसी खास रंकी गाए को कुछ खिलाना और घर में कुछ पूजा पाठ करना और मैंने वो सारी चीजें की बिना उस बारे में जादा सोचे क्योंकि जैसा कि आपने कहा जब आप इस धर्ती पर मूर्खों की बात कर रहे थे तब मैं निश्चित रूप से उन में सेख था लेकिन कई बार आप ऐसी नाजुक स्थिती में पहुँच जाते हैं जहां आप किसी भी तरह के हताश उपाई को खोशते हैं और आप किसी उमीद पर टिके रहने की कोशिश करते हैं और ऐसी चीज़ करते हैं जिनके आपको सला दी गई होती है हलाकि वो आपकी बुद्धी या सोच के खिलाव जाती है उन लोगों के लिए आपकी क्या सला है जो अपनी तरफ से सारी कोशिशें कर चुके हैं और किसी चीज़ पर उमीद लगा कर टिके हुए हैं भले ही वो धार्मिक हो, अध्यात्मिक हो या फिर कोई बेबुनियाद सला हो देखे इन सब के लिए इस तरह के आकांशाओं के पीछे बुनियादी वज़े ये है कि लोग जीवन से बुरी तरह से डरे हुए हैं ऐसा क्यों है? ये कुछ ऐसा है मान लीजे कि आप एक स्टैंड पर खड़ी एक साइकल पर बैठ गए और आप मज़े के लिए यूही पैडल चलाने लगें लेकिन साइकल अचानक स्टैंड से उतर गई और चलने लगी घबराहट ज्यादा तेज, डर और ज्यादा तेज, आतंक इसकी बुन्यादी वजए लेकिन एक ऐसे व्यक्ति के लिए जो साइकल चलाना जानता है ये जितनी तेज चलेगी उतना ही अच्छा होगा लेकिन जिससे साइकल चलाना नहीं आता जैसे ही ये चलेगी उसे डर लगेगा तो बुन्यादी चीज बस यही है आपको एक बहुत जटल और परिश्कृत वहन दिया गया है इस जीवन की प्रक्रिया से गुजरने के लिए यानि इंसान का सिस्टम इसमें शरीर, मन, भावना, उर्जा वगरा कई आयाम है असल में इंसानी सिस्टम बहुत जटल चीज है अब आप इसे चला रहे हैं आप जीवन से गुजरने की कोशिश कर रहे हैं इस वाहन के बारे में एक भी चीज समझे बिना हर बार जब यह चलता है, आतंक पैदा होता है अगर यह नहीं चलता, तो आप बोर हो जाते हैं अगर यह चलता है, तो आप आतंकित हो जाते हैं इससे निकलने का कोई रास्ता नहीं है मुझे एक चीज बताईए मुझे एक ऐसी चीज बताईए, जिससे इंसान दुख नहीं पा रहा है अगर वो गरीब हैं, तो वो गरीबी का दुख मनाते हैं अगर वो अमीर बन जाते हैं, तो टैक्स का दुख मनाते हैं अगर वो अनपड़ हैं, तो उसका दुख मनाते हैं उन्हें स्कूल भेज दीजे, बे इंतहा दुख शादी नहीं हुई तो उसका दुख, आप उनके शादी करा दीजे जी, मैं इसी बात पर आ रहा था मैंने कुछ नहीं का, वो लोगी है शादी के बारे में लोगों की राय साफ समझ आ रही है तो मुझे एक चीज बताईए, जिसका लोगों को दुख नहीं है तो आप कोई व्यक्ति एक सिधान्त पेश कर देता है, जीवन ही दुख है आप जानते हैं, इस थरे की फिलोसोफी मौजूद है अब ये जीवन के बारे में नहीं है, क्योंकि आपने अभी तक जीवन को छुआ भी नहीं है अभी आप जिन से खेल रहे हैं, वो बस आपके अपने विचार और भावनाए हैं, और आप पागल हो रहे हैं तो आप एक ऐसी साइकल पर सवार हैं, जिससे चलाना आपको नहीं आता लेकिन ये बस एक साधारन साइकल नहीं है, ये एक जटल मशीन है आपको इसकी सवारी करना नहीं आता, आप नहीं जानते कि अपने विचारों को कैसे संभालें, अपनी भावनाओं को कैसे संभालें इंसानी अनुभव वास्तव में आपके भीतर से पैदा हो रहा है चाहे वो दुख हो या सुख, पीड़ा हो या आनंद या आपके भीतर हो रहा है कम से कम जो चीज भीतर होती है, उसे तो आपकी मर्जी से होना चाहिए ये दुनिया आपके तरीके से नहीं चलेगी लेकिन अभी समस्या ये है कि आपके भीतर जो हो रहा है वो भी आपकी मर्जी से नहीं हो रहा है आपके मन में जो हो रहा है वो एक सपना है यहां तक कि आपका सपना भी आपके अनुसार नहीं हो रहा है यही समस्या है समस्या ये नहीं है कि जीवन आपके अनुसार नहीं है यहां तक कि आपका सपना भी आपके अनुसार नहीं है और यही उनके दुख की वज़ा है लेकिन वो सोचते हैं कि वज़ा शादी है, बच्चे है, गरीबी है, नहीं बात बस इतनी है कि आप खुद उस तरह से नहीं हैं, जिस तरह से आप चाहते हैं यही आपके दुख की असली जड़ है तो अगर आप साइकल चलाना सीखना भी चाहें, जो एक साधारन बुनियादी मशीन है इसके लिए एक हद तक ध्यान देने की और भागिदारी की जरूरत होती है वरना आप साइकल नहीं चला सकते इसे चलाना चाहने के लिए एक जबरदस तिरादे की जरूरत होती है वरना साइकल चलाना बिलकुल असंभव होगा जब आप इसे चलाना सीख लेते हैं, तब आप हाथ छोड़ कर चला सकते हैं, अपनी आखे भी बंद कर सकते हैं काफी कुछ शादी की तरह है, क्योंकि पईये घूमते हैं, लेकिन कभी-कभी वो कहीं नहीं पहुंचते नहीं नहीं, मैं ऐसा नहीं कहना चाहूंगा क्योंकि बहुत सारे लोग शादी के जरीए किसी मुकाम तक पहुंचे हैं हाँ, हम पता लगाना चाहेंगी कि कहां पहुंचे हैं